Hello friends, this is Chetan. News ये है कि अमेरिका ने फिर से भारत के आंतरिक मामलों में दखल अंदाजी करने की कोशिश की है। अमेरिका ने भारत के कानून caa को लेकर ये कहा है कि भारत को कानून के तहत सभी लोगों के साथ समान व्यवहार करना चाहिए। india के रिएक्शन की बात करें तो जब तक मैं ये रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ अभी तक india की तरफ से कोई रिएक्शन निकल कर नहीं आया है। समझेंगे क्या है पूरी न्यूज़, अमेरिका ने भारत से क्या-क्या कहा, साथ में ये भी समझने का प्रयास करेंगे कि अमेरिका ऐसी हरकतें क्यों करता है। एक्चुअली हुआ ये कि रिसेंटली भारत सरकार ने Citizenship Amendment Act 2019 को इम्प्लीमेंट करने की अधिसूचना जारी की, जिसका उद्देश्य हिंदू, सिख, क्रिश्चियन, जैन और पारसी धर्म के लोगों को जल्दी नागरिकता देना है, जिन्हें Pakistan, Bangladesh और Afghanistan में धार्मिक रूप से उत्पीड़ित किया गया था। इसकी डेडलाइन सरकार की तरफ से 31 दिसंबर 2014 रखी गई है। इसका मतलब है कि Pakistan, Bangladesh और Afghanistan के वे लोग जो सिख, क्रिश्चियन, जैन और पारसी कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं और जो 31 दिसंबर 2014 के पहले भारत में इंटर कर गए हैं, उन्हें नागरिकता सिर्फ 6 सालों में मिल जाएगी। यहाँ पर मैं जोर देकर कहना चाहूँगा कि इस कानून में किसी भी मुस्लिम व्यक्ति की नागरिकता नहीं छीनी जाएगी, क्योंकि इसमें ऐसे प्रावधान ही नहीं है। देश में ऐसी अफवाह फैला दी गई है कि इससे मुस्लिम लोगों को नुकसान होगा या फिर बहुत कुछ, ऐसा कुछ नहीं है। मेरा डिटेल्ड वीडियो इस पर है, आप जाकर देख सकते हैं। ओके, हम फिर से टॉपिक पर आते हैं। जैसे ही भारत ने इसे इंप्लीमेंट किया, अमेरिका की तरफ से इसका रिएक्शन निकल कर आ गया। अमेरिका ने कहा कि हम 11 मार्च को caa की अधिसूचना को लेकर चिंतित हैं। हम बारीकी से निगरानी कर रहे हैं कि इस अधिनियम को किस तरह से लागू किया जाएगा। अमेरिका आगे कहता है कि धार्मिक स्वतंत्रता का सम्मान और सभी समुदायों के लिए कानून के तहत समान व्यवहार मौलिक लोकतांत्रिक सिद्धांत है। फ्रेंड्स, यहाँ पर अमेरिका का क्लियर ये कहना है कि caa कानून भारत में धार्मिक स्वतंत्रता का सम्मान नहीं करता और ना ही सभी कम्युनिटी के साथ समान व्यवहार करता है। अमेरिका का ये कहना है। लेकिन मैं यहाँ पर एक बात ऐड करना चाहूँगा कि बड़े शर्म की बात है कि अमेरिका जैसे बड़े देश इस तरह की अनपढ़ों वाली बात करते हैं। महज अपनी घरेलू पॉलिटिक्स को चमकाने के लिए भारत के बारे में कुछ भी अनाप शनाप बोल रहे हैं। क्या अमेरिका के लोग पढ़े लिखे नहीं हैं? इस कानून के ऊपर यह सवाल उठा दिया गया कि इसमें मुस्लिम को शामिल नहीं किया गया है। लेकिन मेरा क्वेश्चन ये है कि क्या Pakistan, Bangladesh और Afghanistan में मुस्लिम लोगों का धार्मिक उत्पीड़न होता है? नहीं। लेकिन वहां पर मुस्लिम को छोड़कर सभी धर्मों के लोगों का रहना नर्क बन गया है। वहां पर लोगों को जबरदस्ती धर्म परिवर्तन करवाया जा रहा है, यानी उन्हें जबरदस्ती मुस्लिम बनाया जा रहा है। उनके साथ वहां पर दोयम दर्जे का व्यवहार होता है। उनकी पॉलिसी में धार्मिक अल्पसंख्यक एग्जिस्ट ही नहीं करते और इन सभी घटनाओं के चलते वहां से लोग भारत आ गए। फ्रेंड्स, ये वही लोग हैं या उनके परिवार हैं जो देश के बंटवारे के टाइम Pakistan, Bangladesh चले गए थे या फिर मजबूरी में वहां फंस गए थे।
और इसी बात की सजा उनको वहां पर मिलती है। लेकिन ये सभी बातें तो अमेरिका को दिखती नहीं, या फिर वो जान करके देखना ही नहीं चाहता। आपका क्वेश्चन ये होगा कि अमेरिका ऐसी हरकत क्यों करता है? देखिए, इसके पीछे बहुत सारे रीजंस हैं जिन्हें हम एक एक करके समझने की कोशिश करेंगे। अमेरिका की हमेशा ये कोशिश रहती है कि वो मुस्लिम वर्ल्ड में बैलेंस बना के चले। इसका मतलब यहाँ पर ऐसा है कि वो ये दिखाना चाहता है कि वो मुस्लिम लोगों की आवाज़ है, क्योंकि वो इसी तरह मुस्लिम कंट्री से अपने इंटरेस्ट पूरे करता है, या आप यूं कह लीजिए कि अपने हितों की पूर्ति करता है। दूसरी बात, अमेरिका नहीं चाहता कि एशिया वाले रीजन में कोई भी कंट्री पावरफुल हो। अमेरिका का एक ही मकसद है कि एशिया में हावी होना, अपना प्रभुत्व जमाना। अब आप खुद ही सोच के देखिए कि एशिया में मुस्लिम पॉपुलेशन ज़्यादा है या फिर दूसरी कम्युनिटी की, क्योंकि रिपोर्ट्स की माने तो पूरी दुनिया की बासठ से पैंसठ फीसदी मुस्लिम जनसंख्या सिर्फ एशिया में ही रहती है। इससे होता यह है कि अगर अमेरिका मुस्लिम लोगों के पक्ष की बात करेगा तो मुस्लिम लोग ये सोचेंगे कि अमेरिका तो अच्छा है, और सिर्फ ऐसा करके वो भावनात्मक रूप से एशिया पर कब्जा जमा रहा है। इसके अलावा आप देखोगे तो बहुत सारी मुस्लिम कंट्री का झुकाव रशिया की तरफ है। ऐसे में वो ये मुस्लिम कंट्री में रशिया की प्रेजेंस को कम करना चाहता है ताकि रूस पर प्रेशर बनाया जा सके। फ्रेंड्स, यहाँ पर Pakistan भी एक फैक्टर है। अमेरिका को Pakistan की बहुत नीड है ताकि वो उसके जरिए Iran, China, Russia, even India पर भी दबाव बना सके। यही रीजन है जिसके चलते अमेरिका ने Pakistan को सिर पे चढ़ा रखा है। लेकिन रियलिटी ये है कि एक्चुअल में मुस्लिम लोगों की अमेरिका में जितनी खराब कंडीशन है ना, उसकी कोई हद नहीं है। अमेरिका में बड़े आतंकवादी घटना के बाद वहां की मीडिया हर घटनाओं को मुस्लिम से जोड़कर देखती है। कुछ भी हो जाता है तो वो मुस्लिम लोगों को ढूंढती है कि क्या किसी मुस्लिम ने ऐसा तो नहीं किया। वहां की गवर्नमेंट पॉलिसीज में मुस्लिम के लिए कोई जगह नहीं है। हेल्थ केयर हो या फिर एजुकेशन हो या फिर बिजनेस, हर जगह उनके साथ भेदभाव किया जाता है। वहीं आप भारत को देखोगे ना तो संविधान ने सभी धर्मों को बराबर का हक दिया है। इतना ही नहीं, जब जॉब की बात आती है तो अमेरिका में सिर्फ मुस्लिम लोगों को इसलिए जॉब नहीं मिलती क्योंकि वे मुस्लिम हैं। सोच के देखिए कितनी बड़ी बात है। और फ्रेंड्स, अमेरिका का इतिहास ये कहता है कि अमेरिका मुस्लिम्स का स्लेव ट्रेड करते थे। सोच के देखिए आप, ये देश भारत को ज्ञान देता है, खुद अपने यहाँ धार्मिक अल्पसंख्यकों का सम्मान नहीं करता और भारत से कहता है, खुद मुस्लिमों के साथ भेदभाव करता है और भारत को सिखाने चलता है। सो आज के लिए इतना ही। Thank you.